गुड इवनिंग दोस्तों, हमारे YouTube channel teacher Education में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो सभी शिक्षकों, आप जैसा कि पहले से अवगत है कि हमारी निष्ठा की ट्रेनिंग जो है वो दीक्षा ऐप के माध्यम से ऑनलाइन कराई जा रही है और अभी तक हम लोगों ने चार सेमेस्टर यानी कि चार पाठ्यक्रम को कंप्लीट कर लिया है और आज 16 दिसंबर है, यानी कि आज से हमारा पांचवा जो है वो पाठ्यक्रम शुरू होने वाला है। सभी Module की तरह इसमें भी जो है वो तीन चैप्टर हम लोगों को पढ़ने हैं। इसका जो डेट है वो 16 दिसंबर से 30 दिसंबर तक दिया गया है। एक नज़र इस पर डालते हैं हमें क्या क्या इसमें पढ़ना है। तो सबसे पहले इसमें हम लोगों को जो पढ़ना है वो है स्कूल नेतृत्व अवधारणा और अनुप्रयोग, दूसरा है स्कूली शिक्षा में पहल और तीसरा है प्री स्कूली शिक्षा। ये तीन चैप्टर हम लोगों को पढ़ने हैं। इसे कैसे इनरोल करना है इसके लिए आपको पहले वीडियो बना दी गई है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो उसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप जाकर के सबसे पहले कोर्स को एनरोल करें। आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे कि इनका जो मुख्य प्रश्नोत्तरी है उसका हल हम लोग इसमें देंगे। तो चलिए बिना देर के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम अपने ऐप्स को ओपन कर लेते हैं, यानी दीक्षा ऐप्स को। उसके बाद हमें आना है प्रोफाइल में। यहाँ पे सबसे पहले आपको कोर्स को एनरोल करना होगा। जो हमारे तीन कोर्स जुटे हैं उस कोर्स को एनरोल कर लें पहले। अगर आपको एनरोल करने नहीं आ रहा है तो इसके लिए मैंने आपको अलग से वीडियो बना दी है और उसका लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। चूँकि यहाँ पे मैंने तीनों कोर्स को एनरोल कर लिया, यहाँ पे मुझे माई लर्निंग में आपको दिखाई दे रहा है। यहाँ पे मैं अभी जो टेस्ट दे रहा हूँ वो है विद्यालय नेतृत्व संकल्पना और अनुप्रयोग। इस पर हमें क्लिक करना है। उसके बाद हमें नीचे आता है प्रश्नोत्तरी, इस पर क्लिक करेंगे, प्रश्नोत्तरी पर जाएंगे और उसके बाद हमारा प्रश्न लोड होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पे हमारा पहला प्रश्न स्क्रीन पे आ चुका है। प्रश्न है, विद्यालय के स्टाफ के साथ दल अधिगम की प्रक्रिया का समेकन करने के लिए उचित अवसर क्या है? इसका सही आंसर है स्टाफ मीटिंग। अगले सवाल पे आते हैं, इस एरो पे क्लिक करके। दूसरा सवाल है, विद्यालय नेतृत्व का सीधा प्रभाव छात्र अधिगम पर पड़ता है। इसका अर्थ है कि विद्यालय प्रमुख द्वारा कक्षा में शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में सम्मिलित होना। ये इसका सही जवाब है। अगले सवाल पे आते हैं, विद्यालय विकास योजना किसके लिए उपयोगी नहीं है? इसका सही आंसर है केवल प्रशासकीय उद्देश्यों के लिए, जो कि ऑप्शन डी में है। दोस्तों फिर से मैं आप लोगों को एक बात बता देना चाहता हूं कि जो हमारा option A B C D करके है, ये ऑप्शन हो सकता है आप में ऊपर नीचे हो। जैसे कि ये मेरा ऑप्शन जो सही जवाब है वो डी में है, हो सकता है यही ऑप्शन आपके ए बी या सी में भी हो और क्वेश्चन का जो सीरियल नंबर है वो भी आगे पीछे हो सकता है, तो इस बात का ध्यान रखेंगे। अगले सवाल पे आते हैं, इनमें से कौन सा विकल्प सक्रिय अधिगम नहीं है?
इसका सही जवाब है सक्रिय अधिगम व्यक्तिगत सोच को प्रोत्साहित नहीं करता, यानी कि ऑप्शन बी। अगले सवाल पे आते हैं। विद्यालय में अधिगम संस्कृति विकसित करने की संकल्पना को इसमें से कौन सा विकल्प सुपरिभाषित कर सकता है? इसका सही जवाब है दल अधिगम। अगले सवाल पे आते हैं। इनमें से कौन से अकादमिक नेतृत्व के मुख्य अवयव नहीं हैं? इसका सही ऑप्शन है प्रशासनिक नियमों एवं विनियमों की समझ। इसके बाद आते हैं अगले सवाल पे। शिक्षण शास्त्र विषय वस्तु ज्ञान की संकल्पना में निम्न में से कौन सा बिंदु सहायक नहीं है? इसका सही ऑप्शन है विद्यालय के भौतिक संसाधन, ऑप्शन डी। अगले सवाल पे आते हैं। स्वयं को विद्यालय अध्यापक के नेतृत्वकर्ता के रूप में विकसित करने हेतु तीन मुख्य अवयव क्या हैं? इसका सही आंसर है ज्ञान, कौशल एवं अभिवृत्ति, जो ऑप्शन बी में है। अगला सवाल, विद्यालय प्रमुख के तौर पर विद्यालय के नेतृत्वकर्ता की क्या भूमिका होनी चाहिए? इसका ऑप्शन है लीडर बाय पोजीशन के साथ साथ लीडर बाय एक्शन होना, ये इसका सही आंसर है। अगला सवाल है, प्रभावशाली नेतृत्वकर्ता बनने के लिए स्वयं के कौन से दो महत्वपूर्ण गुण आवश्यक हैं? इसका सही ऑप्शन है पहलकर्ता एवं सकारात्मक दृष्टिकोण, ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन, यहाँ पे दस सवाल पूरे हो चुके हैं और हम लोग सबमिट करके देखते हैं कि इसका क्या आंसर है। यहाँ पे हम लोग का स्कोर दिखाई दे रहा है, योर स्कोर इज, आप देख सकते हैं स्क्रीन पे दस में दस सही हो गए हैं। अब हम लोग आएंगे अगले प्रश्नोत्तरी की तरफ की, जो चौदहवां मॉडल का है। तो दोस्तों एक बार फिर से हम लोग आ गए हैं अपने माई प्रोफाइल में। दीक्षा ऐप को ओपन कर लीजिए आप भी और अपने माई प्रोफाइल में आ जाइए। यहाँ पे जो हमारा कोर्स है वो दिखाई दे रहा है विद्यालय शिक्षा में नई पहलें। ये हमारा अगला कोर्स है जिसका हम लोग मुख्य प्रश्नोत्तरी देने वाले हैं, तो इस पर हम क्लिक कर लेंगे और उसके बाद प्रश्नोत्तरी में आना है। प्रश्नोत्तरी को ओपन करेंगे तो हमारा क्वेश्चन यहाँ पे लोड होना शुरू हो जाएगा। यहाँ पे क्वेश्चन लोड हो चुका है। पहला प्रश्न हमारे स्क्रीन पे है। प्रश्न है, राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों में समग्र शिक्षा की कार्यान्वयन संस्था कौन सी है? इसका सही आंसर है राज्य कार्यान्वयन समिति। उसके बाद आते हैं अगले सवाल पे, नेशनल अचीवमेंट सर्वे की आवश्यकता क्यों है?
इसका आंसर है ऑप्शन डी में सीखने के परिणामों का आकलन करने के लिए। इसे टिक करते हैं और अगले सवाल पे आते हैं। सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में समावेशी शिक्षा के इतिहास में एक मील का पत्थर है? चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से हमें एक सही आंसर ढूंढना है। यहाँ पे दोस्तों इसका जो सही आंसर है वो है सर्व शिक्षा अभियान 2000, ये ऑप्शन बी में है। ये जो है भारत में समावेशी शिक्षा के इतिहास में एक मील का पत्थर साबित हुआ है। इसका सही ऑप्शन है बी। अगले सवाल पे आते हैं। स्कूल शिक्षा से संबंधित सभी जानकारी प्रदान करने हेतु देश भर के 15 लाख स्कूलों को जोड़ने के लिए शिक्षा मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया पोर्टल, कौन सा पोर्टल इसमें शुरू किया गया है? तो इसका सही आंसर है शगुन पोर्टल, ऑप्शन सी इसका सही जवाब है। अगले सवाल पे आ जाते हैं। समग्र शिक्षा एक एकीकृत योजना है जिसमें सरकार की तीन पूर्ववर्ती प्रायोजित योजनाएं हैं। तीन जो प्रायोजित योजनाएं हैं वो ऑप्शन किसमें सही है उसका आपको बताना है। तो इसका जो सही आंसर है ऑप्शन डी, जिसमें है सर्व शिक्षा अभियान, उसके बाद है राष्ट्रीय मध्यम शिक्षा अभियान और शिक्षक शिक्षा। ये इसका सही जवाब है। ये तीन योजनाएं हैं पूर्ववर्ती। अगले सवाल पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन दोपहर का भोजन योजना यानी कि एमडीएमएस का दृष्टिकोण नहीं है? इसका सही आंसर है तिथि भोजन। हालांकि यहाँ पे सॉरी अतिथि भोजन दोस्तों, आ, ये इसका सही जवाब है अतिथि भोजन। हो सकता है कि आप में ऑप्शन कहीं ऊपर या नीचे होगा, तो ये इसका सही आंसर है। अगले सवाल पे आते हैं कि प्रारंभिक स्तर पर राष्ट्रीय उपलब्धि सर्वेक्षण एनएएस किन कक्षाओं में बच्चों की सीखने की उपलब्धि का आकलन करने के लिए किया गया है? इसका सही ऑप्शन ऑप्शन बी में है, कक्षा तीन से नौ तक। अगले सवाल पे आते हैं। समग्र शिक्षा किन वर्गों में शामिल है? समग्र शिक्षा जो एस एस ए है वो आपको पहले से भी पता होगा। इसका सही जवाब है पूर्व विद्यालय से बारहवीं तक, ये इसका सही जवाब है। नेक्स्ट करके देखते हैं। वर्तमान समय में डेटा एकत्र करने के लिए सरकार द्वारा शुरू किया गया ऑनलाइन पोर्टल, इसका आंसर है यूडाइस। ये है दोस्तों इसका सही जवाब, यूडाइस शिक्षा के लिए एकीकृत जिला सूचना प्रणाली, ये इसका सही आंसर है। अगले क्वेश्चन पे आते हैं कि समग्र शिक्षा योजना के मुख्य घटक क्या है। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आपको दिखाई दे रहे हैं, टोटल छः ऑप्शन है। यहाँ पे देख सकते हैं, पूर्व विद्यालय शिक्षा, समावेशी शिक्षा को बढ़ावा देना, पढ़े भारत बढ़े भारत, आत्मरक्षा प्रशिक्षण, खेलो इंडिया खिले इंडिया या स्वच्छ भारत अभियान। इनमें से जो समग्र शिक्षा योजना के मुख्य घटक हैं वो आपको बताना है कि कौन-कौन से मुख्य घटक हैं। इसका सही आंसर है इसमें जो पहला, दूसरा, तीसरा और चौथा और पांचवा, ये जो है दोस्तों, पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा और पांचवा, ये इसके मुख्य घटक है। और ये जो ऑप्शन है वो है हमारा, देख लेते हैं किसमें है, ऑप्शन ए में, एक दो तीन चार पाँच, ये इसका सही जवाब है। नेक्स्ट करके देखते हैं, दस में दस क्वेश्चन हम लोगों ने आंसर किया है। अब देखते हैं कि कितना इसका सही है। तो सबमिट पे क्लिक कर दिया हमने और यहाँ पे स्कोर है दस में दस। इस तरीके से हमने दो प्रश्नोत्तरी का हल कर दिया है। तो दोस्तों अब हम लोग तीसरे कोर्स की तरफ बढ़ते हैं, यानी कि पूर्व प्राथमिक शिक्षा। फिर से आ जाना है हमें माई कोर्स में और पूर्व प्राथमिक शिक्षा जो हमारे कोर्स में दिखाई देगा इस पर क्लिक करना है, प्रश्नोत्तरी में आना है और इसके प्रश्नोत्तरी को क्लिक कर लेना है। यहाँ हमारा क्वेश्चन लोड हो रहा है और हमारे स्क्रीन पे पहला प्रश्न लोड हो चुका है। प्रश्न है कि निम्नलिखित में से कौन सा घटक तत्व संयोजन लिंकेज स्थापित करने के लिए है। इसका सही ऑप्शन है दोस्तों, इसमें जो है वो सभी के सभी सही ऑप्शन है, यानी कि प्रबंध, कार्यक्रम के अनुसार और स्थानीय, ये तीनों सही जवाब है। इसका ऑप्शन होना चाहिए उपरोक्त सभी, ये इसका सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। रिक्त स्थान है, उसके बाद लिखा है कक्षा के भीतर के क्षेत्र हैं जहां बच्चों को विकास के एक विशिष्ट आयाम से संबंधित सामग्री मिलती है। इसका सही ऑप्शन है लर्निंग सेंटर, ऑप्शन डी। अगला सवाल, खाली जगह है, मान्यता है कि भाषा शब्द, शब्दांश, तुकांत और ध्वनियों से बनी है। इसका सही ऑप्शन है ऑप्शन डी, ध्वनि जागरूकता। अगला सवाल, पूर्व प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम प्रशिक्षण में शामिल होना चाहिए। क्या शामिल होना चाहिए? इसका सही जवाब है पूर्व प्राथमिक और ग्रेड एक और दो के शिक्षक, यानी कि ऑप्शन डी, पूर्व प्राथमिक और ग्रेड वन और टू के शिक्षक। नेक्स्ट क्वेश्चन, छोटे बच्चों के खेलने के अवलोकन और आकलन के लिए निम्नलिखित तकनीक की आवश्यकता होती है। चार तकनीक यहाँ पे, तीन तकनीक दिया हुआ है। तो यहाँ पे मैं आप लोग बता दूं कि इसका जो सही आंसर है वो है वो है उपरोक्त के सभी, यानी कि सभी जो चीज़ें हैं इसमें तकनीक ये सभी की आवश्यकता होती है। अगले सवाल पे आते हैं, पूर्व प्राथमिक केंद्र आने वाले छोटे बच्चों के लिए आयु समूह क्या है? तो यहाँ पे इसका जो सही ऑप्शन है वो है तीन से छः साल। यहाँ पे सही ऑप्शन है तीन से छः साल। छः साल के बाद बच्चा स्कूल में आ जाता है। अगले सवाल पे आते हैं कि हम पूर्व प्राथमिक केंद्र में बच्चों को सीखने के लिए प्रोत्साहित करते हैं कैसे? यहाँ पे आपको बताना है इसका सही ऑप्शन, और इसका जो सही ऑप्शन है वो है विकास हेतु खेल एवं आयु आधारित उपयुक्त गतिविधियाँ और सामग्री, ये इसका सही आंसर है। अगला सवाल है, संज्ञानात्मक विकास के एक उप आयाम के रूप में मैथमेटिकल थिंकिंग में शामिल है।
इसका सही आंसर होना चाहिए आकार और स्थान की समझ। देखते हैं नेक्स्ट पर करके अगला सवाल, पूर्व प्राथमिक शिक्षा वर्षों के दौरान मूल्यांकन सुरक्षित सुनिश्चित करने में मदद करता है। इसका सही आंसर है, इसका भी जो सही आंसर होना चाहिए वो है दोस्तों उपरोक्त सभी, यानी कि विकासात्मक देरी की प्रारंभिक पहचान, संभावित क्षमताएं और विशेष शैक्षिक आवश्यकताएं, ये सभी इसका सही आंसर है। अगला सवाल है, पाठ्यचर्या चलाने के दौरान पूर्व प्राथमिक शिक्षा कार्यक्रम में शिक्षण शास्त्र के तीन मुख्य तत्व यानी घटक क्या हैं? इसका सही आंसर है खेल, परस्पर संवाद और परिवेश, जो कि ऑप्शन बी में यहाँ दिखाई दे रहा है। हो सकता है कि आपके ऑप्शन कहीं ऊपर नीचे हो, तो इसका सही आंसर है खेल, परस्पर संवाद और परिवेश। अगला सवाल नहीं है, चूँकि 10 क्वेश्चन हम लोगों ने यहाँ पे टच किया है। सबमिट करके देखते हैं स्कोर, और यहाँ पे स्कोर हमारा 10 में 10 हो चुका है। इस तरीके से हम लोगों ने तीनों प्रश्नोत्तरी जो कि Module 5 के हैं हम लोगों ने हल किया है, सभी का स्कोर 10 में 10 भी हुआ है। और दोस्तों अगर आपको किसी भी तरह का प्रशिक्षण के दौरान कोई समस्या आती है तो आप हमारे नीचे कमेंट बॉक्स में अपना सवाल पूछ सकते हैं। ये वीडियो अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कर दे। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर दबाएं। फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।